नमस्कार दोस्तों, ऐसा लगता है कि महाराष्ट्र में जो भी कुछ हो रहा है इसमें सबसे बड़े खिलाड़ी शरद पवार हैं। सोमवार से संसद का शीतकालीन सत्र प्रारंभ हुआ। जाहिर है अलग-अलग राज्यों से जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं वो सब दोनों सदनों की कार्यवाही में भाग लेने के लिए दिल्ली पहुंचे हैं। शरद पवार भी पहुंचे हैं, Sanjay raut भी पहुंचे हैं और जो उनके दूसरे लोकसभा के और राज्यसभा के सदस्य हैं वो सब भी अब महाराष्ट्र से निकल कर के दिल्ली पहुंच गए हैं। और सबकी निगाहें दिल्ली पर इसलिए भी टिकी हुई हैं क्योंकि संसद सत्र के पहले ही दिन यानी 18 नवंबर की शाम को शरद पवार और सोनिया गांधी की मुलाकात भी प्रस्तावित है। लेकिन जब संसद परिसर में शरद पवार से मीडिया का आमना सामना हुआ और मीडिया ने उनसे पूछा कि देरी क्यों हो रही है सरकार के गठन में, तो शरद पवार ने एक ऐसा बयान दिया जिसके बाद से तमाम तरह की अटकलें शुरू हो गई हैं। शरद पवार ने कहा कि बीजेपी और शिवसेना से पूछिए, इसका क्या मतलब है। जो शिवसेना डे वन से यानी 24 अक्टूबर को रिजल्ट आए थे, उससे भी पहले से शरद पवार को इस देश के सबसे महान नेताओं में शुमार करती आ रही है और जो Uddhav thackrey, Sanjay raut, राज ठाकरे से लेकर के तमाम दूसरे नेता उनके घर जा जा कर के उनसे सलाह मशवरा करते रहे हैं। और आप जानते हैं कि सोनिया गांधी और Uddhav thackrey के बीच कोई सीधा संवाद तो रहा नहीं है कभी, बल्कि एक दूसरे के मुखालिफ रहे हैं। congress कहाँ सो कॉल्ड सेकुलर पार्टी और उद्धव की शिवसेना कहाँ घोर हिंदुत्ववादी पार्टी, दोनों के विचार भी आपस में मेल नहीं खाते हैं। पर शरद पवार ही हैं जो दोनों के बीच में कड़ी का काम, पुल का काम करते आ रहे हैं। और ये बात भी अब किसी से दबी छिपी तो है नहीं कि शिवसेना ने भारतीय जनता पार्टी से एक तरह से तलाक ले लिया है और वो एनसीपी की मदद से यानी शरद पवार की मदद से congress का समर्थन जुटाने की हर संभव कोशिश कर रही है। जो जो उनसे कहा जा रहा है वो कर रहे हैं। उन्होंने केंद्र से अपना मंत्री अरविंद सावंत अलग कर लिया, उन्होंने इस्तीफा दे दिया।
वो एनडीए की बैठकों में भी भाग नहीं ले रहे हैं। और संसद सत्र के पहले दिन शिवसेना ने किसानों के मुद्दे को लेकर संसद परिसर में उन्होंने हाथों में बैनर पोस्टर लेकर के प्रदर्शन किया। तमाम तरह की सूचनाएं छन छन करके आ रही हैं कि अगर शरद पवार और सोनिया गांधी की मुलाकात सकारात्मक रही तो उसके बाद Sanjay raut और anil Desai सोनिया गांधी से मिलने जाएंगे। एक खबर ये भी आ रही है कि खुद Uddhav thackrey दिल्ली पहुंचेंगे और सोनिया गांधी से मुलाकात करेंगे। यानी जिस पॉलिटिकल पार्टी यानी congress और खुद सोनिया गांधी की भी आलोचना बाला साहब ठाकरे करते रहे और कई बार तो ऐसी टिप्पणियां की कि सार्वजनिक तौर पर उनको जाहिर नहीं किया जा सकता है। उन्होंने एक बार कहा कि सोनिया गांधी के सामने जो लोग झुकते हैं वो हिजड़े होते हैं, और भी तमाम तरह की बातें उनके विदेशी मूल को लेकर के। तो अब स्थितियां यहाँ तक पहुँच गई हैं कि Uddhav thackrey हों, Sanjay raut हों, चाहे anil Desai हों, वो अब 10 जनपद जाकर के सोनिया गांधी से मुलाकात करने के बारे में भी सोच रहे हैं। और ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि जो पेंच फंसे हुए हैं, चाहे न्यूनतम साझा कार्यक्रम के बिंदुओं को लेकर हों, चाहे वैचारिक और सैद्धांतिक जो एक विचारधारा है congress की और शिवसेना की, उसके बीच जो द्वंद्व है उसको पाटने का सवाल हो। सवाल सबसे बड़ा यही खड़ा हो रहा है कि ये सरकार बन भी पाएगी या नहीं बन पाएगी। और ऊपर से शरद पवार का बयान कि हमसे क्यों पूछते हो, शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी से पूछो, तो इसका क्या मतलब निकाला जाए? क्या शरद पवार को अभी भी शिवसेना पर पूरी तरीके से भरोसा नहीं है कि वो congress और एनसीपी के साथ मिलकर के सरकार बना ही रही है, या बनेगी भी तो चलाएगी भी? और इस बीच रामदास अठावले का भी एक बयान आपने देखा होगा। उन्होंने कहा कि मेरी अमित शाह से बातचीत हुई है और उन्होंने कहा है कि फिक्र मत करो, बहुत जल्दी सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो आखिर ये चल क्या रहा है? रामदास अठावले अमित शाह के बिहाफ पर कुछ बयान दे रहे हैं, शरद पवार कुछ और ही बयान देते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके बावजूद के शाम को उनकी सोनिया गांधी से मुलाकात प्रस्तावित है। तो क्या शरद पवार का ये आत्मविश्वास कहीं डिग गया है कि congress उनके कहने के बावजूद, उनके मनाने के बावजूद, उनके प्रयासों के बावजूद शिवसेना के नेतृत्व में बनने वाली सरकार को समर्थन देने को राजी नहीं होगी या राजी नहीं हो रही है? तो आखिर महाराष्ट्र में चल क्या रहा है और सरकार अस्तित्व में आएगी या नहीं आएगी, Sanjay raut ने भी आज सुबह सुबह फिर एक ट्वीट दाग दिया और फिर अपनी आदत के अनुसार भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व को शहनशाह, बादशाह और पता नहीं क्या क्या बताते हुए कहा कि अपने आप को खुदा मानने की गलती ना करें, अपने आप को ईश्वर मानने की गलती ना करें, कि वो जो चाहेंगे वही होगा। तो ये सब चीज़ें कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही हैं और ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं गाड़ी अटकी हुई है और पहिया ऐसी जगह फंस गया है जहां से निकालने में शरद पवार को भी, शिवसेना के नेताओं को भी पसीने छूटने लगे हैं। अब देखना यही है कि ये गाड़ी उस दलदल से बाहर निकल पाएगी या नहीं निकल पाएगी और सत्ता की पटरी पर कब से दौड़ना शुरू करेगी। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें और अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।